हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एफएमसीजी के स्टॉक के बारे में। NIFTY FMCG एक बहुत ही क्रूशियल इंडेक्स है। ये इंडेक्स बेसिकली एनएसई के द्वारा फॉर्म किया जाता है और इस इंडेक्स में आप डायरेक्टली कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं वो, वो हम इस वीडियो में जानेंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए ले चलते हैं स्क्रीन पर, आपको दिखाते हैं कि आपको करना क्या होगा। पहले आपको गूगल में जाकर डायरेक्टली टाइप करना होगा NSE FMCG N S NIFTY FMCG NSE. तो बेसिकली जब आप NIFTY FMCG NSE को डालेंगे तो फर्स्ट साइट आएगा NIFTY FMCG. FMCG क्या होता है? फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स होते हैं। उसमें अभी आपको दिखाएंगे कौन कौन से स्टॉक्स होते हैं, इस पर्टिकुलर बास्केट में क्या क्या चीज़ें हैं और क्या कुछ देखने को मिल सकता है, ये शेयर क्यों भागेगा वो भी हम आपको समझाएंगे, फ्यूचर क्यों है और इस ये शेयर स्टेबल क्यों है ये भी हम आपको समझाएंगे। तो सबसे पहले आते हैं हम लोग यहाँ पे लैंड कर जाएंगे जब जब हम एनएसई के साइट पे आएंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा डाउन आने के बाद फैक्ट शीट। जब इस फैक्ट शीट को पे क्लिक करेंगे ना तो आपको एक पीडीएफ आपके सामने ओपन होगा। ये पीडीएफ बेसिकली एनएसई के द्वारा हर मंथ के लास्ट ट्रेडिंग डे में अपडेट किया जाता है। मोस्ट मोर ओवरली ये सेम होता है, पर बाय the way अगर कोई भी एक शेयर उस पर्टिकुलर इंडेक्स से हटता है या ऐड होता है या उसके शेयर्स के वेटेज जो है वो चेंज होते हैं तो भी इस पीडीएफ में आपको हर मंथ के एंड में दिखने को मिल जाएगा। तो लास्ट ट्रेडिंग लास्ट मंथ का लास्ट ट्रेडिंग डे था थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई, तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को ये पीडीएफ आपको देखने को मिला। वहाँ पे अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे ना, इसको थोड़ा सा अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें आपको टॉप टेन कॉन्स्टिट्यूट वेटेज के बारे में मेंशन है। मतलब इस पर्टिकुलर इंडेक्स में ऐसे कौन से टॉप टेन शेयर्स हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको मेंशन है, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर हम टॉप टेन शेयर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको दिखेगा ITC, Hindustan Unilever, Nestle, Tata Consumer Product, Varun Beverages, Britannia, Godrej, Colgate, United Spirit and Dabur. Basically ये जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं वो हाउस होल्ड्स के प्रोडक्ट बनाते हैं और हाउस होल्ड्स के प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो fast moving goods, consumer goods में आते हैं। क्यों फास्ट मूविंग आते हैं? क्योंकि इनका डेली कंजप्शन है और जैसे इनका डेली कंजप्शन है, इनका let's say operating margin अगर ट्वेंटी परसेंट भी है तो वो कंसिस्टेंट हर मंथ वैसा ही चलता जाएगा। मतलब कंज्यूमर गुड्स जो होते हैं वो हर मंथ की उनकी कंसिस्टेंसी बरकरार रहती है और इनके वेटेज भी आप देख सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये इंडेक्स आपको बहुत बड़ा मैसिव रिटर्न देगा, पर डेफिनेटली ये इंडेक्स आपको हमेशा रिटर्न जरूर दे सकता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो इस रिटर्न में एनुअल फाइव इयर्स का अगर आप देखेंगे तो sixteen percent, eighteen point two four four two percent के आसपास एनुअलाइज रिटर्न आपको देखने को मिला है। तो इस इंडेक्स में आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब आप डायरेक्टली इन्वेस्ट करेंगे इंडेक्स में तो आपको कहीं ना कहीं ये जो जितने भी शेयर्स हैं या फ्यूचर में अगर एनएसई के द्वारा एनएसई NIFTY FMCG में चेंजेस आते हैं तो उसके भी आपको फ़ायदे मिल सकते हैं। पर इसमें आप रिकरिंग डिपॉजिट कर सकते हैं, मतलब आप इसमें एसआईपी कर सकते हैं और हर मंथ आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। इससे आपको एक अच्छा फ्यूचरिस्टिक विजन मिलेगा इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में। तो इसको इन्वेस्ट कैसे करना है, आईसीआईसीआई की तरफ से डायरेक्टली एक फंड ईटीएफ अवेलेबल है। ईटीएफ, इस ईटीएफ में आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब आप इस ईटीएफ को अपने किसी भी ट्रेडिंग अकाउंट में सर्च करेंगे ना, ICICI provident NIFTY FMCG तो आपको दिख जाएगा। इस ईटीएफ को जब हम एनएसई वेबसाइट पे ओपन करके देखते हैं तो ईटीएफ में सबसे बड़ी बात होती है वॉल्यूम का, ठीक है। तो आप यहाँ पे वॉल्यूम देखेंगे लगभग लगभग 4 लाख का वॉल्यूम डेली बेसिस पे है, 3.18 करोड़ के आसपास का अ, अ, प्राइस अमाउंट डेली बेसिस पे है। फ्लोटिंग मार्केट कैपिटल की बात करें तो 317 करोड़ के आसपास का फ्लोटिंग मार्केट कैपिटल है। 76% डिलीवरी यहाँ पे ली जा रही है, NIFTY FMCG में 70% डिलीवरी ली जा रही है। अब हम आपको बता दें, जब इंडिया का मिडिल क्लास ग्रो होगा ना तो सबसे बड़ा जो स्पाइक होगा वो NIFTY FMCG में ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा देखिए जैसे जैसे पैसे आने लगेंगे नॉर्मल घरों में, मिडिल क्लास में, लोअर मिडिल क्लास में, तो वो सबसे पहले घर के जो कंज्यूमेबल गुड्स होंगे उसको इम्प्रूव करेंगे, वहाँ पे ज़्यादा पैसे खर्च करेंगे। तो ये एक स्टेबल मार्केट जोन है जो हमेशा स्टेबल रहने वाला है। हमेशा हर कोई अपना ब्रेकफास्ट, मील्स, डिनर करेगा ही करेगा, शैम्पू से नहाएगा ही, साबुन से नहाएगा ही। हर एक आइटम जो यहाँ पे मेंशन है एफएमसीजी में, ये जो शेयर्स हर एक आइटम बनाती है, ये हर एक आइटम को इंडिया के हर एक घर में यूज़ किया जाता है और डेली बेसिस पे यूज़ किया जाता है। तो ये था एफएमसीजी। इसके बारे में बेसिकली आप थोड़ा सा और डिटेल पता कर लीजिए कि ये थोड़ा सा हाई रिस्क जोन में ज़रूर दिखाता है, पर अगर इसमें आप रिटर्न देखेंगे तो बहुत अच्छा रिटर्न है। एक्सपेंस रेशियो 0.2% के आसपास का एक्सपेंस रेशियो है। और अगर आप इसके कोड को देखना चाहें तो आपको देखेगा FMCG I ETF के नाम पे आप अपने ट्रेडिंग अकाउंट किसी भी ब्रोकरेज अकाउंट में सर्च कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन के लिए, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys, do subscribe this channel. And अगर आपका कोई भी सजेशन है तो like this channel, like this video and also comment down in the below. So आपके कमेंट सेक्शन में जो भी आपका सजेशन या कमेंट आता है, डेफिनेटली हर एक कमेंट पे हम रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। Bye bye, take care, thank you so much.